महाराष्ट्र की राजनीति के वरिष्ठ नेता शरद पवार ने एक में सब कुछ ठीक कर लिया है। इसका संदेश मंगलवार को हुई इफ्तार पार्टी से दे दिया गया, जिसमें अजित चाचा शरद के साथ इफ्तार पार्टी में दिखे। देखते हैं क्या हुई तोड़-जोड़ की राजनीति, इस रिपोर्ट।
महाराष्ट्र की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी में शुरू हुए कथित विद्रोह को एक बार फिर से पार्टी अध्यक्ष शरद पवार ने कुचल दिया है। सियासी हलकों में यह अफवाह उड़ी थी, भतीजे अजित पवार जल्द ही 53 में से करीब 40 विधायकों के साथ बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन यह सारी बात उस वक्त हवा हो गई जब मंगलवार को अजित मीडिया के सामने आए और कहा, जब तक वह जीवित है एनसीपी के लिए काम करते रहेंगे। इसके साथ ही अजित ने उन अटकलों को भी खारिज कर दिया जिसमें उनके बाकी विधायकों के साथ बीजेपी ज्वाइन करने की बात कही गई थी। इफ्तार पार्टी से पहले इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि अजित पवार बाकी विधायकों के साथ पार्टी ज्वाइन करेंगे, लेकिन उन पर तब काबू लग गया जब दोनों नेता एक साथ इफ्तार पार्टी में दिखे। हालांकि एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने अटकलों को खारिज कर दिया और कहा कि अजित पवार ने कोई बैठक नहीं बुलाई थी। Bureau report, GS.